अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। नेक्स्ट हमने स्टार्ट करना है chapter number four. Chapter number four हमारे पास है टर्निंग इफ़ेक्ट ऑफ फोर्सेस। यानी जैसा कि इसके नाम से ज़ाहिर है, ये जो चैप्टर है इसमें हम कम्प्लीटली फोर्सेस के मुतल्लिक हमने डिस्कस करना है। उसके हमने देखना है फोर्सेस का सिंगल अगर फोर्स लगी है उसके इफ़ेक्ट क्या होंगे, नंबर ऑफ़ फोर्सेस किसी बॉडी के ऊपर एक्ट कर रहे हैं उसके क्या इफ़ेक्ट्स होंगे, और नाम से ज़ाहिर है टर्निंग इफ़ेक्ट। या फिर अगर हम क्या करते हैं एक फोर्स एक बॉडी के ऊपर लगाते हैं तो वो उस बॉडी में टर्निंग इफ़ेक्ट कैसे आता है, वो बॉडी कैसे घूमती है, ये सारी चीज़ें और इससे रेलिवेंट और बहुत सारी चीज़ें हमने इसमें डिस्कस करनी है। तो इसमें जो टॉपिक्स हमने इसमें डिस्कस करने देखने उसमें जो सबसे पहला है वो है like and unlike parallel forces. यानी इसमें हम देखेंगे भी हमारे पास अगर कोई नंबर ऑफ़ फोर्सेस हैं जो एक दूसरे के पैरेलल हैं या फिर एक दूसरे के पैरेलल नहीं हैं, तो वो जब किसी बॉडी के ऊपर एक्ट करेंगे तो फिर उसके नतीजे में हमारे पास क्या इफ़ेक्ट निकलता निकलता है और फिर हम उसको डेली लाइफ में कहाँ का ऑब्जर्व करते हैं, ये चीज़ें हम इसमें देखेंगे। सेकंड वन है एडिशन ऑफ फोर्सेज, यानी अगर हमारे पास दो फोर्सेज हैं, तीन फोर्सेज हैं और नंबर ऑफ़ फोर्सेज हमें गिवन है, अगर हमने उनको एडअप करना है तो किस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, उनको एक दूसरे के साथ ऐड कर सकते हैं, इस ये भी हमने इसमें देखना है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है रेजोल्यूशन ऑफ फोर्सेज, यानी रेजोल्यूशन मतलब इसमें क्या करेंगे, फोर्स को रिजॉल्व करेंगे, फोर्स को हम क्या करेंगे, स्प्लिट करेंगे, तकसीम करेंगे उसके कंपोनेंट्स में। उसके बाद है टॉर्क और मोमेंट ऑफ फोर्स, यानी टॉर्क या मोमेंट ऑफ फोर्स इसमें हम देखेंगे भी जब एक बॉडी है उसके और जब हम फोर्स लगाते हैं तो उसमें फिर किस तरह का घुमाव आता है, वो कैसे बॉडी घूमती है एक फोर्स की वजह से, जब फोर्स उसके ऊपर एक्ट करती है, तो ये सारे के सारा हमने इसमें देखना है, ठीक है, टॉर्क में। उसके बाद है प्रिंसिपल ऑफ मोमेंट्स, इसमें हम देखेंगे कि कब हमारे पास कोई भी एक बॉडी वो कम्प्लीटली स्टेबल होती है, कब हमारे पास बॉडी कम्प्लीटली एक्विलिब्रियम में होती है, इसमें हमने देखना है। उसके बाद है सेंटर ऑफ मैस, इस इसके साथ ही हमारे पास सेंटर ऑफ ग्रेविटी होता है। सेंटर ऑफ मैस में हम ये देखेंगे भी जब हम क्या करते हैं एक बॉडी के ऊपर फोर्स लगाते हैं तो वो जो बॉडी, वो जो जिस्म बग़ैर घूमे कैसे क्या करती है, आगे के जाने मूव करती है। या फिर जब हम सेंटर ऑफ ग्रेविटी में देखेंगे उसमें हम देखते हैं भी जब यानी वो पॉइंट हम देखेंगे जहाँ पर उस बॉडी का पूरे का पूरा जो वेट होता है वो एक सिंगल पॉइंट के ऊपर लाई करता है, वो हम देखेंगे। उसके बाद कपल है, कपल नाम से ज़ाहिर है इसको हम जोड़ा कहते हैं, ठीक है। इसमें दरअसल कपल हम किस चीज़ का लेते हैं, हम फोर्सेस का कपल लेते हैं, और जब हम दो फोर्सेस एक बॉडी के ऊपर एक्ट करती हैं तो फिर उसका क्या इफेक्ट होता है उसको हमने देखना है। एक्विलिब्रियम में हमने देखना है अभी हमारे पास कोई भी बॉडी वो कम्प्लीटली एक्विलिब्रियम में कब होती है उसको हमने देखना है यहाँ पर, ठीक है। लास्ट वन हमारे पास है स्टेबिलिटी, ये भी हम देखेंगे। तो ये हमारे पास कुछ टॉपिक्स हैं जिनको हमने यहाँ पर डिस्कस करना है, ठीक है। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं आज का जो पहला हमारे पास टॉपिक है वो है like and unlike parallel forces, ठीक है। इसको देखते हैं ये क्या चीज़ है like and unlike parallel forces.
तो इसमें हमें पता है भी हम अगर कोई भी एक बॉडी लेते हैं तो हमें पता है उसके ऊपर क्या करते हैं, नंबर ऑफ फोर्सेज एक्ट करती हैं। यानी अगर सिंपल मैं यहाँ पे कोई एक बॉडी ले लेता हूँ, फ़र्ज़ करिए हमारे पास क्या है, कोई भी एक बॉडी पड़ी है, ठीक है, तो यहाँ पर हमें पता है इसके ऊपर क्या है, कोई ना कोई नंबर ऑफ फोर्स यानी अगर हम कोई भी फोर्स एक्सटर्नल इसके ऊपर अप्लाई ना करें तो हमें पता है इसके ऊपर जो हमारे एटमॉस्फेरिक है या एटमॉस्फेयर है उसकी क्या कोई ना कोई फोर्स इसके ऊपर क्या कर रही हैं, एक्ट कर रही है, यानी जिसको हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर भी कह सकते हैं, उसकी क्या होती है, इसकी कोई ना कोई फोर्स एक्ट कर रही है। तो ये एक सिंपल है ऑब्जेक्ट जिसको हमने लिया इसके ऊपर क्या कर रही है, फोर्स एक्ट कर रही है, ठीक है। या फिर अगर हम इसके ऊपर मैं खुद कोई एक्सटर्नली फोर्स अप्लाई करवा देता हूँ, दो करवा देता हूँ, तीन करवा देता हूँ, तो कहता है हमारे पास बहुत सारी ऐसी बॉडीज़ हैं जिसको हम देखते हैं उसके ऊपर क्या कर रही होती हैं, नंबर ऑफ फोर्स एक्ट कर रही होती हैं। अब इसको ज़रा हम प्रैक्टिकली देख लेते हैं। यानी हम जा रहे थे, गाड़ी में जा रहे थे, तो अचानक रास्ते में हमारी गाड़ी में कोई मसला आ जाता है, उसके इंजन में कोई टेक्निकल की प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो गाड़ी क्या हो जाती है, बंद हो जाती है, रुक जाती है, ठीक है। तो उसके लिए हम उसको स्टार्ट करते हैं की से, तो वो स्टार्ट नहीं होती। तो उसका हम एक सिंपल सा मेथड है, यानी हम उसको क्या करते हैं, उसको धक्का लगाते हैं। यानी ये फ़र्ज़ करिए हमारे पास क्या एक गाड़ी है इस तरीके से, तो उसको स्टार्ट करवाने के लिए क्या किया जाता है, उसके ऊपर हम क्या करते हैं, धक्का लगाते हैं, ठीक है। यानी धक्का लगाने के लिए हमारे पास दो आदमी हैं, तीन आदमी हैं, चार आदमी हैं, तो वो क्या करते हैं, उसके ऊपर फोर्स लगाएंगे। यानी अगर फ़र्ज़ करें हमने गाड़ी को इस डायरेक्शन में मूव करवाना है तो इसके ऊपर दो आदमी या तीन आदमी जितने भी आदमी होंगे वो क्या करेंगे, इसके ऊपर फोर्स लगाएंगे। यानी इसके ऊपर यानी धक्का लगाने का मतलब क्या कर रहे हैं, वो फोर्स लगा रहे हैं। अब ज़रा यहाँ पे देखें भी वो जो आदमी उसके ऊपर फोर्स लगा रहे हैं तो वो फोर्स किस डायरेक्शन में लग रही है। अब यहाँ देखिए जो चार फोर्सेज हैं, जो चार आदमी फोर्स लगा रहे हैं, वो सारे के सारे एक ही डायरेक्शन में क्या कर रहे हैं, फोर्स लगा रहे हैं। लेकिन अगर हम इस, इस केस को देखें तो यहाँ पर तो ऐसा नहीं है, तो ज़रा डिफरेंट है। अब यहाँ पे क्या है, ये जो सारे के सारे क्या कर रहे हैं, वो एक ही डायरेक्शन के अंदर क्या कर रहे हैं, उस बॉडी के ऊपर फोर्स लगा रहे हैं। तो मतलब इसका मतलब क्या है, ये जो फोर्स हैं वो क्या एक दूसरे के पैरेलल हैं। क्या है, पैरेलल। यानी अगर हम देखें भी दो चीज़ें पैरेलल क्या है, यानी फ़र्ज़ करें अगर हम पैरेलल की बात करें तो ये, ये हमारे पास क्या है, ये दोनों एक दूसरे के पैरेलल में, पैरेलल में हम लेते हैं, यहाँ पे जो एंगल होता है उनके दरमियान वो कितना होता है, वो ज़ीरो डिग्री होता है। या फिर अगर हम रेलवे लाइन की जो पटरियाँ होती हैं तो वो भी क्या होती है, एक दूसरे को, एक दूसरे के पैरेलल होती हैं। तो ये देखें, ये जो फोर्सेज हैं, ये नंबर ऑफ फोर्स यानी एफ वन में ले लिया, एफ टू ले लिया, एफ थ्री हो गया, एफ फोर हो गया, तो ये सारी की सारी जो फोर्सेज हैं वो क्या एक दूसरे के पैरेलल हैं, ठीक है। तो ये इनको हम क्या कहेंगे, ये हैं पैरेलल फोर्स। और दूसरा क्या है, ये एक ही डायरेक्शन में चूँकि लग रही है, क्या लग रही है, एक ही डायरेक्शन में ये एक्ट कर रही हैं, इंप्लीमेंट हो रही हैं, तो इनको हम क्या कहेंगे, लाइक पैरेलल फोर्सेस, ठीक है। इसके हम एक और एग्जांपल ले लेते हैं।
अब ये देखें हमारे कहा क्या है, ये शॉपिंग बैग है, यानी इस तरीके से हमारे पास क्या एक शॉपिंग बैग है। तो इसके अंदर मैंने क्या किया है, शॉपिंग बैग के अंदर ये मैंने कुछ एप्पल्स लिए थे और उनको मैंने इस तरह ये बैग के अंदर हमने रखे। यानी शॉपिंग बैग जो हम लेते हैं उसका अपना तो हमें पता है कोई वेट नहीं होता, तो उसके अंदर जो भी हम ऑब्जेक्ट डालते हैं सारे एक सारा वेट उसी का। इस तरह ये शॉपिंग बैग है, इसके अंदर मैंने क्या है, ये नंबर ऑफ़ एप्पल्स हमने इसके अंदर डाले हुए हैं। अब हमें पता है भी कोई भी चीज़ जो हम क्या करते हैं, अगर हम on the surface of earth की बात करते हैं, अगर हम ज़मीन के ऊपर रखते हैं तो मतलब क्या है, उसके ऊपर हमें पता कौन सी फोर्स एक्ट करती है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट करती है। यानी अगर मैं पेन लूँ या वट जो भी चीज़ हमने पीछे पढ़ा हुआ है, तो हर एक चीज़ के ऊपर क्या करती है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट करती है। तो इस तरह ये जो एप्पल्स हैं इसके ऊपर भी क्या करेगी, फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट करेगी। यानी ये जो एप्पल ये ये वाला है, मैं कहता हूँ इसके ऊपर भी क्या करती है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट करती है, इसके ऊपर भी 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 एक्ट करेगी और इसके ऊपर भी। यानी इसका जब फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट करेगी तो उसका मतलब क्या है भी इनका वेट होगा, इसका भी कोई ना कोई वेट होगा स्पेसिफिक, इसका भी स्पेसिफिक वेट, इसका भी स्पेसिफिक वेट, यानी हर एक एप्पल का हमारे पास क्या होगा, स्पेसिफिक वेट होगा। तो यहाँ पे देखिए आप वेट का मतलब क्या है, इसके ऊपर फोर्स लग रही है, इन तमाम के ऊपर क्या लग रही है, फोर्स लग रही है, और फोर्स क्या लग रही है, एक ही डायरेक्शन में लग रही हैं, और ये तमाम के तमाम फोर्सेस क्या हैं, एक दूसरे के पैरेलल भी हैं। तो इन्हें हम क्या कहेंगे, ये हमारे पास कहलाते हैं लाइक पैरेलल फोर्सेस। अब इसको अगर एक और एग्जांपल ले लेते हैं, यानी हम फ़र्ज़ करें हमारे पास जो आ, आपका स्कूल बैग होता है तो उसका जो वेट दरअसल क्या है, उसका स्कूल उसका जो वेट दरअसल क्या है, उसके अंदर जितनी भी हमने बुक्स डाली हुई हैं, नोट बुक्स डाली हैं, सारा उसी का वेट है। अब आप एक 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 करके नोट बुक्स को निकाले जाएँ तो क्या होता जाएगा, उसका वेट के अंदर क्या होती जाती है, कमी होती जाती है। यानी कमी का मतलब क्या है कि उसके अंदर जितनी बुक्स थी तो हर एक बुक के ऊपर क्या लग रहा था, एक specific force of gravity act कर रही थी। ठीक है, अब जैसे जैसे हम बुक को निकालते गए उस बैग में से तो वो जो फोर्स लग रही थी वो क्या होते गई, कम होते गई। जब फोर्स कम होते गए तो ओवरऑल जो वेट होगा वो हमारे पास क्या हो जाता है, कम हो जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, इनके ऊपर क्या लग रहा है, फोर्सेज लग रही हैं, तमाम के तमाम फोर्सेज एक दूसरे के क्या हैं, पैरेलल हैं। तो इन फोर्सेज को हम क्या नाम देते हैं, ये हमारे पास हैं like parallel forces. Like parallel forces यानी चूँकि ये तमाम के तमाम फोर्सेज क्या हैं, एक किस्म की एक ही जैसी हैं, यानी एक जैसा मतलब क्या है, इनकी डायरेक्शन भी सेम है और दूसरा वो क्या है, एक दूसरे के पैरेलल हैं। तो ये हमारे पास क्या कहलाती हैं, लाइक पैरेलल फोर्सेज। ठीक है, तो अब हम क्या कह सकते हैं, like parallel forces are the forces that are parallel to each other and have the same direction. अगर हम इनके उसकी डेफिनेशन की बात करें तो पहला तो क्या है, वो तमाम फोर्स एक दूसरे का क्या है, पैरेलल होंगे, पैरेलल टू ईच अदर, पहली बात। और सेकंड वन जो यहाँ पे है वो ये है भी उनकी जो डायरेक्शन होगी वो क्या होगी, सेम होगी, यानी वो तमाम के तमाम क्या होंगी, सेम डायरेक्शन के अंदर वो फोर्सेस क्या करती हैं, एक्ट करती हैं किसी भी बॉडी के ऊपर। ठीक है, तो ये हमारे पास आ गया लाइक पैरेलल फोर्सेस। ठीक हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं अनलाइक पैरेलल फोर्सेस की। अब यहाँ पे देखें सिंपल क्या है, ये लाइक पैरेलल फोर्सेस में पैरेलल और सेम डायरेक्शन में। अब जो अनलाइक पैरेलल फोर्सेस है वो भी ऑलमोस्ट ऐसे ही है, उसमें भी क्या होंगी, जो फोर्सेस हैं वो भी एक दूसरे के क्या होंगी, पैरेलल हैं, लेकिन यहाँ पे इन दोनों में जो सिंपल डिफरेंस है, जो बेसिक डिफरेंस है वो यही है कि इनकी जो डायरेक्शन है वो क्या हो जाएगी, एक दूसरे के अपोजिट। यानी जब हम अनलाइक की बात करेंगे तो उसमें जो फोर्सेस की डायरेक्शन होगी वो एक दूसरे के क्या हो जाती है, अपोजिट हो जाती है। यानी हम अब डिस्कस करते हैं अनलाइक पैरेलल फोर्सेस। अब इसमें हम क्या करते हैं कि एग्जाम्पल लेते हैं, यानी एग्जाम्पल हमने ऐसे लिए, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास ये हमने एक स्टैंड ले लिया, छोटा सा हमारे पास क्या है, एक स्टैंड है। ठीक है, इस स्टैंड के साथ हमने क्या किया, ये जो स्टैंड है इसके साथ हमने एक हमारे पास क्या था, एप्पल था, यानी सेब हम कह देते हैं, तो उसको हमने क्या किया, इसके साथ ऐसे लटकाया हुआ, ठीक है, यानी ये एप्पल था, इसको हमने क्या किया, इस स्टैंड के साथ लटका दिया। अब ये जो हमारे पास एप्पल है इसका क्या होगा, लाजमी तौर पर कोई ना कोई क्या होगा, वेट होगा। हमें पता है अभी इसको, इसके ऊपर क्या कर रही है, फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट कर रही है। फोर्स ऑफ ग्रेविटी एक्ट कर रही है तो ज़ाहिर सी बात इसका कोई ना कोई वेट होगा, और हमें पता है वेट की डायरेक्शन हमेशा क्या होती है, डाउनवर्ड। तो इसका जो वेट होगा वो क्या करेगा, डाउनवर्ड, यानी toward the surface of the earth होती है। तो चूँकि सरफेस के ऊपर रखा हुआ है इसका वेट क्या है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट करेगा। अब जाहिर सी बात है जब हमने इसको क्या किया, एक स्ट्रिंग यानी रस्सी के साथ बांधा हुआ है, जब इसका वेट क्या कर रहा है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रहा है, तो इस ये जो स्ट्रिंग है, ये जो रस्सी है, इसके अंदर क्या आ जाती है, टेंशन आ जाती है। यानी इसके अंदर स्ट्रिंग के अंदर क्या आ जाएगी, टेंशन आ जाएगी। और ये जो टेंशन की हम डायरेक्शन की बात करेंगे तो टेंशन क्या होगी, अपवर्ड डायरेक्शन में होगी। यानी ये जो टेंशन होगी वो क्या होगी, अपवर्ड में। यानी पीछे हमने पढ़ा हुआ, प्रीवियस चैप्टर में हमने पढ़ा था भी जो वेट और हमारे पास जो टेंशन होते हैं वो हमेशा एक दूसरे के क्या होती है, equal in magnitude but opposite in direction. यानी जितना वेट होगा उतनी क्या होगी, स्ट्रिंग के अंदर डेफिनेटली क्या आ जाएगी, टेंशन होगी। लेकिन यहाँ पे जस्ट डिफरेंस क्या है कि वेट की डायरेक्शन डाउनवर्ड है और टेंशन की डायरेक्शन हमारे पास क्या है, अपवर्ड है। तो यानी ये क्या है, अब देखिए इनकी मैग्नीट्यूड क्या है, एक जैसी है, यानी ये क्या है, सेम है, लेकिन फ़र्क क्या है, अभी एक दूसरे के दोनों फोर्सेज क्या हैं, अपोजिट है। अब ये भी फोर्स है और ये भी फोर्स है। तो यहाँ पे हमने क्या कर लिया, ये दोनों फोर्सेज क्या है, एक दूसरे के पैरेलल हैं, बट क्या है, जो डिफरेंस क्या है वो क्या है, ये एक दूसरे के अपोजिट है। ठीक है, तो ये हमारे पास आ गया। एक और हम एग्जांपल ले लेते हैं, यानी ये फर्ज करिए हमारे पास क्या एक रॉड था, इसके ऊपर मैं दो फोर्स एक्ट करवाता हूँ। एक फोर्स मैं इसके ऊपर ऐसे लगाता हूँ, यानी इसको मैंने क्या दिया एफ वन, यानी इसके एक दो सिरे हैं, एक सिरे के ऊपर मैं एक फोर्स लगाता हूँ और एक दूसरे सिरे के ऊपर यानी दूसरे एंड के ऊपर मैं एक फोर्स लगाता हूँ। अब ये फोर्स क्या है एफ वन। अब इसी तरह मैं क्या करता हूँ, इसका जो दूसरा एंड है उसके ऊपर मैं क्या लगाता हूँ, एक फोर्स लगाता हूँ एफ टू। अब यहाँ देखें, अब ये देखें ये फोर्स क्या कर रही है, अपवर्ड डायरेक्शन एक्ट कर रही है, और ये फोर्स क्या कर रही है, डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्ट कर रही है। तो यहाँ भी क्या है, अब इन दोनों फोर्सेस की क्या है, जितने मैं ऊपर लगा रहा हूँ उतनी फोर्स में क्या लगा रहा हूँ, डाउनवर्ड डायरेक्शन में लगा रहा हूँ। यानी इन दोनों फोर्सेस की मैग्नीट्यूड हमारे पास क्या है, सेम है, लेकिन इन दोनों फोर्सेस की जो डायरेक्शन है वो हमारे पास क्या है, एक दूसरे के अपोजिट है। तो ये दोनों फोर्सेस भी हमारे पास क्या कहलाते हैं, अनलाइक पैरेलल फोर्सेस। ठीक है, तो इसकी डेफिनेशन क्या करेंगे, unlike parallel forces are the forces that are parallel but have directions opposite to each other. यानी इसमें क्या है, अनलाइक में भी ये जो दोनों फोर्सेस होंगे वो क्या होंगे, एक दूसरे के पैरेलल होंगे। ठीक है, और जो डिफरेंस है वो क्या होगी, इनकी जो डायरेक्शन है वो हमारे पास क्या होगी, अपोजिट डायरेक्शन। यानी ये जो जिस डायरेक्शन में एक्ट कर रही हैं वो डायरेक्शन एक दूसरे के क्या होगी, अपोजिट होगी। तो ये हमारे पास क्या है, अनलाइक पैरेलल फोर्सेस। ठीक है, तो ये हमने देखा अभी लाइक पैरेलल फोर्सेस क्या होती हैं और अनलाइक पैरेलल फोर्सेस क्या होती हैं। ये डेफिनेशन के लिए पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, ये जब भी आपसे पूछा जाएगा या आपसे डेफिनेशन के लिए ही पूछा जाएगा, तो उसका आपने डेफिनेशन को देखने बुक में आपके पास गिवन है। ठीक है।